हेलो दोस्तों, RPSC Guidance चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, RVUNL Junior Assistant Commercial Assistant के Important Topics के वीडियोस की सीरीज़ को मैं जारी रखते हुए आज का जो वीडियो है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के part 2 ले-, लेकर आया हूँ। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म किस सदी में हुआ था? तो दोस्तों, मोइनुद्दीन हसन चिश्ती का जन्म वर्ष उन-, ग्यारह सौ इकतालीस बयालीस ईस्वी में ईरान के सिजिकिस्तान, वर्तमान में सिस्तान में हुआ था। दोस्तों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो हैं वो तराइन के प्रथम युद्ध और द्वितीय युद्ध के समय पे मोहम्मद गोरी के साथ आए थे और उन्होंने अजमेर में फिर वो रहने लग गए। यहाँ पे मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह भी है, तो आप ध्यान रखना उनका जो जन्म है वो ग्यारह सौ इकतालीस बयालीस में हुआ था और कहाँ पर हुआ था तो ईरान के सिस्तान में हुआ था। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, संस्कृत दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों संस्कृत दिवस 22 अगस्त को मनाया जाता है। विश्व संस्कृत दिवस 22 अगस्त को मनाया जाता है। यह दिन प्रतिवर्ष श्रावण पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। हमारी संस्कृति में संस्कृत भाषा के प्राचीनतम भाषा होने की वजह से यह दिन मनाया जाता है। हमारी धार्मिक संस्कृति में इसे देव भाषा भी कहा जाता है। तो देव भाषा कौन सी है? संस्कृत। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि Science से रिलेटेड है। ये RVUNL के जो पहले एग्जाम हुए थे junior accountant वगैरह और stenographer वगैरह, उसके अंदर ये आए हुए क्वेश्चन है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो जरूर पूरा देखिएगा। तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट्स क्या है? यह क्या है? तो ये एक प्रकार के स्टार्च है। इसके अंदर देखें स्टार्ची कार्ब्स और शुगर्स। एक तो होते हैं कार्बोहाइड्रेट में दो होते हैं, एक तो स्टार्ची कार्ब्स और शुगर्स। इसके अंदर ब्रेड, पोटेटोज, राइस और ये दूसरे हैं, ये, ये भी होते हैं। और इसके अलावा शुगर्स के अंदर होते हैं ये ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ये सब फ्रूट शुगर है, फ्रक्टोज है, हनी है और ये सब है, मिल्क शुगर है। इन सब का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीग कहाँ स्थित है? डीग जो है वो राजस्थान के भरतपुर जिले का एक प्राचीन और ऐतिहासिक श-, शहर है। यहाँ पे जो है वो डीग में महल भी हैं और ये तालाब और झीलें इस टाइप की चीज़ें भी हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बात में नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया था कि आना सागर झील में कितना पानी है? तो ये क्वेश्चन में शायद ये कहना चाहते थे कि झील की गहराई कितनी है, ऐसा कुछ कि उसमें कितना गहरा मतलब पानी, तो 4.4 मीटर जो है ये सर्च करने पर हमको पता चला है, तो ये हो सकता है। तो आना सागर झील में कितना पानी है? 4.4 मीटर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोती डूंगरी पहाड़ कहाँ पर स्थित है? तो मोती डूंगरी पहाड़ी जो है ये राजस्थान के अलवर शहर में स्थित है। दोस्तों अरावली की जो श्रेणियां हैं, टॉप की जो श्रेणियां हैं, जो जितने भी शिखर है उनके बारे में अपन को ध्यान होना चाहिए। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट जो शिखर हैं जहाँ पे कोई किला या कोई मंदिर है तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का सेंट्रल म्यूजियम जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान का स-, सेंट्रल म्यूजियम जो है Albert Hall, central museum Jaipur में स्थित है। ये अल्बर्ट हॉल जो है ये जयपुर के अंदर स्थित है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर से अजमेर में मिलने वाले अंग्रेज अधिकारी कौन था? तो जनवरी 1616 सन में मैगनीज दुर्ग में थॉमस रो जो है उन्होंने जहांगीर से पहली बार मुलाकात की थी और वो अंग्रेजों की राजदूत बनकर आए थे।
इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवलादेव अभ्यारण्य को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में कब शामिल किया गया था? दोस्तों वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो वाला टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता ही होगा। इसके बाद ऊपर मैंने एक वीडियो भी अलग से बना रखा है, वो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं कि राजस्थान में कितनी है। तो आठ है और ये उनमें से छः जो है वो तो दुर्ग हैं और इसके अलावा दो जो है, एक तो ये केवलादेव पार्क है और एक जंतर मंतर है और हाल ही में जो है वो जयपुर के परकोटे को भी विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया। तो केवलादेव जो है उसे उन्नीस सौ इकहत्तर में तो संरक्षित पक्षी अभ्यारण्य और उन्नीस सौ पिचासी के अंदर विश्व धरोहर घोषित किया गया था। इसके अलावा ये एक वेटलैंड भी है, तो आप इसको ध्यान रखना कि वेटलैंड जो होती है वो आर्द्र भूमि रामसर साइट्स होती है। तो राजस्थान में एक तो सांभर है और एक ये है केवलादेव। इसके बाद में नेक्स्ट है कि जयपुर को गुलाबी रंग में कब रंगवाया गया? तो सन अठारह सौ छिहत्तर में वेल्स के राजकुमार और रानी विक्टोरिया ने जब भारत का दौरा किया तो गुलाबी रंग मेहमानों के स्वागत को दर्शाता था, इसलिए जयपुर के महाराजा सवाई राम सिंह ने मेहमानों को स्वागत करने के लिए पूरे शहर को गुलाबी रंग से रंगवा दिया था। आप तो जानते ही होंगे कि हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा सवाई राम सिंह जो है वो बिल्कुल अंग्रेज़ों के इस इसमें ही पले पले बड़े थे कि अंग्रेज़ों के अधीन ही थे वो, और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अंदर भी उन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया था और इनका जो लालन पालन है ये भी अंग्रेज़ों के द्वारा ही हुआ था, इसलिए इन्होंने ही करवाया ये। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्कर झील के किनारे कुल कितने घाट है? तो पुष्कर झील के चारों तरफ बावन घाट बने हुए हैं। इनमें गऊ घाट, ब्रह्म घाट, वराह घाट, बद्री घाट, सप्तऋषि घाट, तरणी घाट और भी घाट शामिल हैं। और ख़ास बात यह कि ये विभिन्न राजघरानों की ओर से यहाँ घाटों का निर्माण कराया गया। इनमें ग्वालियर घाट, जोधपुर घाट और कोटा घाट, जोधपुर घाट, जयपुर घाट, ये सब राजघरानों के हैं। और यहाँ पर जो विक्टोरिया जो आई थी, उन्होंने विक्टोरिया ने उन्होंने भी इसके अंदर क्वीन घाट जो बनवाया था, जिसको बाद में गांधी घाट कर दिया था, तो वो भी आप ध्यान रखना, इसके अंदर ये घाट भी आते हैं, बावन घाट है कुल। इसके बाद में जयपुर कछवाहा वंश की पुरानी राजधानी क्या थी, ये मैंने part 1 वाली वीडियो में बताया था आपको कि आमेर जो है वो कछवाहा राजवंश की प्राचीन राजधानी थी। उसके बाद में सवाई जो जय सिंह थे, जो सवाई जय सिंह सेकंड थे, उन्होंने जयपुर को राजधानी बनाया था। इसके बाद में नेक्स्ट जो है ये क्वेश्चन एक आया था कि बूंदी का क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान में कौन सा स्थान है, तो इसका आंसर है, ये सर्च करने में पता चला था कि तेईसवां है। तो इसके अंदर आपको सबसे बड़े टॉप पाँच जिले और सबसे छोटे टॉप पाँच जिले तो पता होने चाहिए। इसके अलावा भी कुछ भी ibps पूछ ले तो अब उसका अपन कुछ कर नहीं सकते, वो लक के ऊपर है। तो सबसे बड़ा जो जिला है वो जैसलमेर है, जैसलमेर के बाद में बीकानेर, फिर बाड़मेर, फिर जोधपुर, फिर नागौर, फिर उदयपुर, ये आपको ध्यान रखना है। और सबसे छोटे जिलों के अंदर धौलपुर, सिरोही, ये सब आते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर जिला जो है वो किसने बसाया था? तो पहले मैंने आपको अभी जस्ट बताया था कि स्थापना सवाई जयसिंह या जयसिंह सेकंड ने सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में की थी। इन्होंने जयपुर शहर की स्थापना की थी। जयपुर शहर जो है वो भारत का पहला शहर था जिसको सुनियोजित ढंग से बनवाया गया था, ये भी आप ध्यान रखना।
इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में विधानसभा सीटें कितनी हैं, तो 200 है। और लोकसभा की सीटें कितनी हैं, तो 25 है। और इसके बाद में राज्यसभा कितनी है, तो 10 सीटें हैं, ये आपको ध्यान रखना। और वर्तमान में किसकी, कांग्रेस की सरकार है, वो भी आपको एकदम ध्यान होना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया था Science से रिलेटेड केमिस्ट्री का कि आयरन का रासायनिक नाम क्या है, तो आयरन को फेरस या एफ ई भी कहते हैं। ये सारणी के आठवें समूह का पहला तत्व है और धरती के गर्भ और बाहर में मिलाकर सर्वाधिक प्राप्य तत्व है। और धरती में घर में चौथा सबसे अधिक पाया जाता है। सबसे अधिक क्या पाया जाता है, तो एल्यूमिनियम पाया जाता है। और ये आपको टेबल जो है इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना चाहिए कि हाइड्रोजन कौन सा है, और इसके अंदर कुछ ही हैं जिनके नाम थोड़े अलग हैं, वो भी आपको ध्यान रखने हैं। और जिंक, कैडमियम, पारा और ये कॉपर वगैरह, इनका परमाणु क्रमांक कितना क्या है। और उत्कृष्ट गैसें जो कौन सी है, तो उत्कृष्ट गैसें helium, neon, argon, krypton, xenon, radon और ये है। और उसके बाद में यूरेनियम जो है वो रेडियो एक्टिव है, यूरेनियम का क्या परमाणु क्रमांक है, तो ये आपको सबको ध्यान होने चाहिए। इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये है हमारा कि न्यूट्रल का मान कितना पीएच होता है, तो पीएच, पीएच स्केल जो होती है, जो पोटेंसी ऑफ हाइड्रोजन जो आयन होते हैं, हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, वो स्केल होती है। उसके अंदर जो 7 होता है उसको न्यूट्रल मानते हैं, 7 से ऊपर और 14 तक जो होते हैं उनको हम बेस मानते हैं, यानी कि क्षारक। क्षारक जो वो स्वाद में कड़वे होते हैं उस टाइप से जो आप जानते हैं, जो लिटमस को लाल, लाल को नीला कर देते हैं और नीले को लाल कर देते हैं, वो अम्ल होते हैं। अम्लों का पीएच कितना होता है, तो अम्लों का पीएच जो होता है वो 0 से लेकर होता है, ऐसे तो माइनस वन से होता है और 7 के बीच में होता है। इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो अम्ल होते हैं उनके पीएच भी दे रखे हैं, जैसे गैस्ट्रिक फ्लूइड है, कार्बोनेटेड बेवरेजेस है, विनेगर का कितना है तो 3 है, ऑरेंज जूस का कितना है तो 3.8 के समथिंग है। ऐसे इन सब का आपको ध्यान होना चाहिए। और उसके बाद में सबसे ज़्यादा जो अम्लीय कौन सा होता है तो अम्लराज होता है, H N O three H two S O four का जो मिला के बनाते हैं वो, वो भी आपको ध्यान होना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन था ये current affairs से रिलेटेड था कि श्याम सुंदर पालीवाल को किस क्षेत्र में पद्मश्री मिला, तो राजसमंद के निर्मल गांव के पीपलांजी के जो पूर्व सरपंच थे श्री श्याम सुंदर पालीवाल, इनको इस साल पद्मश्री से नवाजा गया है। राजस्थान से जिनको पद्मश्री मिला है उनमें इनका भी नाम है। पालीवाल को पीपलांजी में जम, जल ग्रहण, वाटर और वाटर कंजर्वेशन और पर्यावरण संरक्षण की विभिन्न योजनाओं, नवाचारों में यानी कि जो नए नए आविष्कारों में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियानों के लिए राजस्थान के तरफ से ही सम्मान उनको दिया गया, मतलब पद्मश्री अवार्ड जो इनको दिया गया। ये केबीसी के भी अंदर आए थे, तो इससे आप इनको ध्यान रखना, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इस बार वापस ये क्वेश्चन पूछने के चांस तो कम है, पर दूसरा अगर किसी को पद्मश्री मिले हैं तो उनसे भी क्वेश्चन आ सकता है, तो मैं उस पर भी वीडियो ला, लाने वाला हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सवाई माधोपुर शहर को किस महाराजा ने बसाया, तो जो जयपुर के महाराजा थे कछवाहा शासक सवाई माधो सिंह, सवाई माधो सिंह फर्स्ट ने इस शहर की स्थापना की अठारहवीं शताब्दी में और उन्हीं के नाम पे इसका नाम सवाई माधोपुर पड़ा है। ये आपको ध्यान रखना है, सवाई माधोपुर का जो है वो माधो सिंह ने बसाया। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि जो ज़्यादातर जो क्वेश्चन है ना वो कछवाहा राजवंश से रिलेटेड ज़्यादा पूछ रहे हैं। जयपुर के जो शासक थे उनसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, जयपुर या उसके बाद में उदयपुर। तो इनका आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि शासकों में किसने किसी को बसाया, कोई झील बनाई, कोई अलग कुछ निर्माण कराया, तो वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उनको आपको अच्छे से पढ़ना होगा। इसके बाद में नेक्स्ट है कि कॉपर के उत्पादन में राजस्थान को कौन सा स्थान प्राप्त है? तो कॉपर के उत्पादन में राजस्थान को सेकंड यानी कि दूसरा स्थान प्राप्त है। और सबसे बड़ी कॉपर की जो माइन है वो कहाँ पे? तो खेतड़ी में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और खेतड़ी कहाँ पे है? तो झुंझुनू में, ये आपको होना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस संगठन ने भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जारी किया है? तो finance power finance corporation PFC ने जो है वो पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलनिया बांध कहाँ स्थित है? तो आलनिया बांध जो है वो कोटा में है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने संसद टीवी को लॉन्च किया? तो अभी अभी जस्ट थोड़े दिन पहले आप अगर यूपीएससी की कोई तैयारी कर रहे हो तो आपको पता होगा कि लोकसभा और राज्यसभा जो टीवीज़ हैं, ये दो चैनल होते हैं, ये देखते रहते हैं यूपीएससी वाले, तो उन दोनों को अब मर्ज करके और एक नए नया चैनल बनाया गया है जिसका नाम है संसद टीवी। तो इस संसद टीवी जो है ये नया चैनल बना है, इसका उद्घाटन या लॉन्च इसको है पीएम मोदी ने किया है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुसेना 26 सितंबर को किस शहर में एयर शो का आयोजन करेगी? तो ये एयर शो या एयर स्ट्राइक्स या कोई सैन्य अभ्यास होता है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो भी आपको पता होने चाहिए। तो श्रीनगर की पहचान और जम्मू कश्मीर के सबसे लोकप्रिय टूरिस्ट प्लेस डल झील के अंदर डल लेक पर एयर शो का आयोजन किया जाएगा। वायुसेना जो है कश्मीर के युवाओं को एयरफोर्स या सेना में शामिल होने के लिए प्रेरित करने और इलाके में टूरिज्म को बढ़ाने के लिए 26 सितंबर को एयर शो करने वाली है। तो ये भी आप एक बार current affairs को अच्छे से पढ़ना। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विधानसभा ने मंदिर की भूमि के अतिक्रमण को एक संज्ञेय और गैर जमानती अपराध घोषित किया है? तो तमिलनाडु की सरकार ने मंदिर की ज़मीन पर अगर कोई अतिक्रमण कर लेता है तो उसको गैर जमानती अपराध घोषित किया है, ये आप अच्छे से ध्यान रखना। और अभी जैसे ये राम मंदिर से रिलेटेड अगर क्वेश्चन है तो वो भी आपको पता होने चाहिए, तो उनको भी आप एक बार अच्छे से देख लेना। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीबीआईसी द्वारा किस हवाई अड्डे को सीमा शुल्क अधिसूचित हवाई अड्डा घोषित किया है? तो कुशीनगर हवाई अड्डा, तो कुशीनगर हवाई अड्डा कहाँ पे है? ये यूपी के अंदर है, इसको घोषित किया है। और ये इसके अंदर दिनांक तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस के माध्यम से कुशीनगर हवाई अड्डे को एक सीमा शुल्क अधिसूचित हवाई अड्डे के तौर पर घोषित किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? तो सीबीआईसी के द्वारा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्नस पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में ऊर्जा मंत्रियों की वर्चुअल बैठक आयोजित हुई, कौन से नंबर की हुई? तो फिफ्टींथ यानी पंद्रहवीं हुई। इसके बाद में नेक्स्ट आया कि राजस्थान में एलोवेरा जूस का संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो ये जोधपुर जिले के अंदर स्थापित किया गया। किसके सहयोग से किया गया? तो ये कोरिया के सहयोग से किया जा रहा है, साउथ कोरिया के सहयोग से।
इसके बाद में नेक्स्ट है कि किसने दिल्ली के कस्तूरबा गांधी मार्ग और अफ्रीका एवेन्यू में रक्षा मंत्रालय के दो नए दफ्तरों का उद्घाटन किया है? तो ये हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है इसका उद्घाटन। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोदी मोदी सरकार की महासागर से संबंधित योजना। तो ये ऐसे ही एक क्वेश्चन आया था इसमें इसमें पूरा कंफर्म नहीं कि क्या था क्वेश्चन पर महासागर से संबंधित योजना थी। तो आईएनएस केसरी मिशन सागर पर पचपन दिनों में सात हज़ार पाँच सौ नोटिकल मील की यात्रा पूरी करने के बाद अट्ठाईस जून 2020 को भारत लौट आया था। मिशन सागर 10 मई 2020 को मालदीव, मॉरिशस, मेडागास्कर, कोमोरोस, सेशल्स यानी कि जो भी अरेबियन सी के यहाँ के जो जो कंट्रीज़ है उनके यहाँ से द्वीप राष्ट्रों कोविड नाइन्टीन संबंधित जो मदद कर मुहैया कराने के लिए इसको लॉन्च किया गया था। मिशन पर काम करते हुए आईएनएस केसरी ने जरूरी खाद्य सामग्रियाँ, दवाएं, आयुर्वेदिक दवाइयाँ बांटी। मॉरिशस व कोरोमोस कोमोरोस को चिकित्सीय सहायता भी पहुंचाई। इसके बाद में एक क्वेश्चन आया था कि पुष्कर झील कहाँ स्थित है? तो पुष्कर झील जो है वो अजमेर में स्थित है। और कौन सा देश अपनी राजधानी को स्मार्ट सिटी में बदलना चाहता है, एक क्वेश्चन ये भी आया था। इस बाद में एक क्वेश्चन आया था कि पंचायती राज अधिनियम से रिलेटेड आया था। और एक आया था कि भुवनेश्वर राठौड़ को कौन से वर्ष में कोई पुरस्कार दिया गया है। फिर एक नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया था कि World Wide Fund for Natural India का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो यह एक ये जो है श्रुति हसन है, वो World Wide Fund for Natural Nature India का ब्रांड एम्बेसडर है श्रुति हसन। ये है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है, इसको कहते हैं वर्ल्ड वाइड नेचुरल फंड में। और इसके बाद में नेक्स्ट मैथ्स के अंदर जो है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप बहुत मेरे से पूछ रहे थे कि सर मैथ्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताओ, एक दो कमेंट्स भी आए थे। तो मैथ में एक तो पार्टनरशिप से रिलेटेड क्वेश्चन अच्छे खासे पूछे जा रहे हैं, उसके बाद में परसेंटेज यानी कि प्रतिशत के और प्रॉफिट लॉस और एवरेज, इनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप इन इन वाली जो मैथ्स की जो इनको है इनको अच्छे से एक बार कर लेना। दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। इस वीडियो में हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जाना था। दोस्तों हमने RVUNL Junior Assistant exam से रिलेटेड और भी वीडियोस बना रखे हैं, तो playlist की लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं ये भी कमेंट करके आप बता सकते हैं। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस वीडियो की पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो आप उसको सब्सक्राइब कर लेना, नीचे लिंक दिया जाएगा आपका। Thanks for watching.